Hello everyone, my name is Ravi Sharma. और बहुत सारे बच्चे यही पूछ रहे हैं कि सर हमारे इतने मार्क्स आने वाले हैं, हमने इतने अटैम्प्ट किए हैं, तो हमें SBI Clerk Mains की प्रेपरेशन करनी चाहिए या नहीं। देखो, मेंस की प्रेपरेशन 31 तारीख तक क्या करना है, प्री को कितना टाइम देना है, मेंस को कितना देना है, और भी आपके क्या क्या एक्शन प्लान होंगे, उस चीज़ पे ये वीडियो है टोटल। पहले हम बात करेंगे मेंस देना चाहिए नहीं देना चाहिए, क्या करना चाहिए। दूसरी चीज़, हम मैंने कुछ कैटेगरीज में डिवाइड किया सब aspirants को कि 40 से 50 मार्क्स अगर आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं। ये सिर्फ पहला पेपर है, ठीक है, इस साल की बैंकिंग का, तो अभी बहुत सारे पेपर आने हैं। अगर आपके कम भी मार्क्स आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं तो कोई टेंशन नहीं है। अगर आप यहाँ से भी अपना एक अच्छा एक्शन प्लान बना के, जैसा कि मैं अभी थोड़ा बहुत आपको बताऊँगा, तो उस हिसाब से अगर आप प्रिपेयर करोगे तो आपको कोई टेंशन नहीं होगी आगे, और आप इसी साल एक ना एक जॉब ले लोगे, ठीक है। So if you want to connect with me, you can connect on Champions of Ravi Sharma Telegram channel, and also you can connect with me directly on Instagram, the link is in the description, ठीक है। तो डरना नहीं है, चार कैटेगरीज में डिवाइड किया है और चारों का एक्शन प्लान देखते हैं। बट बिफोर that,
जैसे आपको पता है कि IBPS Clerk 2021 और और भी बहुत सारे बैंकिंग एग्जाम्स लाइनअप हैं, तो अगर आपको ग्रैंड बंडल PDF कोर्स चाहिए जिसमें प्री प्लस मेंस का कंसोलिडेटेड वे में बहुत सारी PDFs मिलती हैं आपको प्रैक्टिस करने को, जिसमें आप क्विज के तौर पे भी यूज़ कर सकते हैं, तो स्पेशल प्राइस है जो कि इतना कम कभी रखा नहीं है इन्होंने पहले कभी, 799। उस पर भी अगर आप RKS12 लगा लेंगे तो आपको 100 रुपये के आसपास का और डिस्काउंट मिल जाएगा। तो आपको ये अगर अवेल करना है तो आप कर सकते हैं, ये ऑफ़र एक आधे दिन के लिए ही है। तो और अगर आपको चाहिए mock test series, bank insurance, railway, SSC, तो प्लेटिनम पैकेज होता है या फिर एक्सप्रेस पैकेज खरीद सकते हैं, जिसमें आपको कुछ वीडियो कोर्सेज भी अवेल हो जाते हैं। तो इसमें भी RKS12 लगा के आप 12% का डिस्काउंट पा सकते हैं। एक और इन्फॉर्मेशन है वो है कि RRB PO prelims का free all India live mock test है, जिसमें आपको अपनी ऑल इंडिया रैंक पता चल सकती है। आप देख सकते हैं कि where do you stand. And 18 तारीख को एग्ज़ाम है, ये पूरे दिन चलेगा, सुबह 6 से शाम 11 बजे तक, और अगले दिन रिजल्ट आ जाएगा। तो ये अच्छा है, आप अवेल कर सकते हैं इसको भी फ्री में। All the links are in the description, so let's start the video.
तो यस, जैसे मैंने आपको बताया कि मैं आपको SBI Clerk Mains से रिलेटेड या फिर अभी जो आपकी करंट सिचुएशन है उसके हिसाब से मैं आपको बताऊंगा कि आपको क्या करना चाहिए। अगर आप सोच रहे हो कि आपके 40 से 50 मार्क्स के बीच में आ रहे हैं तो आपको क्या करना चाहिए, इस कैटेगरी में है या फिर इस कैटेगरी में है तो आपको क्या करना चाहिए, तो वो सब हम इसमें डिस्कस करेंगे। ये मेरे कुछ एग्जाम्स हैं जो मैंने क्लियर किए हैं। तो let's start the video. Should you prepare for the mains? ये अब आपको क्वेश्चन है क्योंकि प्री का आपको पेपर दे दिया लेकिन रिजल्ट नहीं आया है, ठीक है, रिजल्ट नहीं आया है, तो अब आप यही सोच रहे हैं कि यार 15-20 दिन में एग्जाम है, मेरा कट ऑफ भी क्लियर होगी या नहीं होगी, तो मेरे को क्या करना चाहिए। देखो, पहली चीज़ तो है कि क्वेश्चन ही गलत है, ये सवाल ही गलत है अपने आप में। जो राइट सवाल है वो है कि how much you should prepare for mains from your daily schedule. तो आपके पास जितना टाइम है
उसमें से आपको कितना टाइम मेंस को देना चाहिए, आपको ये सवाल पूछना है। क्योंकि मेंस का थोड़ा थोड़ा तो आप प्रिपेयर करेंगे ही, और ये बहुत अच्छा मौका है कि आपको पता ही नहीं है कि आपके कट ऑफ क्लियर होगी या नहीं होगी, तो भी आप मेंस की प्रेपरेशन करो। एक बार आप इसके टच में आओ थोड़ा थोड़ा, तभी आपको आगे दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। Mains is about mindset, so the quicker you get it and faster you will get a job. तो मेंस को एक माइंडसेट की तरह लो, मेंस के डर को ख़त्म करने की अपॉर्चुनिटी की तरह देखो इन पंद्रह बीस दिनों को, ठीक है। अगर आपने वो माइंडसेट डेवलप कर लिया, राइट एटीट्यूड डेवलप कर लिया, तो आपको टेंशन नहीं है फिर बाद में। You will get a job for sure, that I can guarantee you, ठीक है। तो देखते हैं अभी आप इनमें से कौन सी कैटेगरी में है एंड उसके आगे what is what should be the way forward, ठीक है। तो आपको क्या करना चाहिए, पहले तो अपने आप से पूछो कि आप इसमें से कौन सी कैटेगरी में हैं। कैटेगरी में वो अनरिजर्व, जनरल, एससी वो नहीं बात कर रहा, कैटेगरी मतलब ये चार कैटेगरीज है, ठीक है। These are the categories. इसमें आप देखो कि आपके, आपके अभी मॉक्स या फिर जो एसबीआई क्लर्क आपने दिया है तो चालीस पचास में आ रहे हैं, या पचास साठ में, या साठ सत्तर में, या पचहत्तर प्लस, ठीक है। तो if you are in the forty fifty marks category, I will call you a warrior, ठीक है। Not a worrier but a warrior, ठीक है। वॉरियर होता है जो बहुत चिंता करता है, यू आर अ वॉरियर जो लड़ेगा लास्ट तक। आपको क्या चाहिए, आपको चाहिए थोड़ा सा और धैर्य, यानी कि पेशेंस एंड परसिस्टेंस। परसिस्टेंस होता है कंसिस्टेंसी, तो वो कंसिस्टेंसी आपको चाहिए, तभी आपके मार्क्स चालीस से लेके अस्सी तक पहुंचेंगे भाई। तो आपको करना क्या है अगले पंद्रह दिनों का, मेनली ये जो मैं बात करूंगा ये अगले पंद्रह दिनों पे ही फोकस्ड रहना चाहिए, उसके बाद कुछ और बात करूंगा आपसे, लेकिन उसके अगले आपको मतलब ये जुलाई जुलाई आपको क्या करना है ये बता रहा हूँ मैं। आपको करना है तीन मंथ्स के करंट अफेयर्स, ठीक है। इस रेंज में थोड़ा सा कट ऑफ क्लियर होने का देखो चांस बिल्कुल वेरी वेरी लो है, बट स्टिल होप, होप हो सकता है तो होना चाहिए, क्योंकि किसी स्टेट में किसी कैटेगरी में क्लियर हो सकता है, बट मोस्टली लोगों का इस रेंज में क्लियर नहीं होगा। तो करंट अफेयर्स फिर भी आप तीन महीनों के जो लेटेस्ट तीन महीने, क्योंकि आगे आपको दोबारा इन तीन महीनों को करने के लिए बहुत आसानी होगी, तो जुलाई, जून और मई दो हज़ार इक्कीस के आप करंट अफेयर्स ज़रूर कर लेना। उसके बाद मेंस के मॉक देने हैं, पर ज़्यादा नहीं देने, जुलाई में आप तीन ही दे दो SBI Clerk Mains, जिससे आपको थोड़ा सा आइडिया हो जाए कि यार मेंस किस खेत की मूली है, ठीक है। What mains is all about, उसका आइडिया लेने के लिए आप एटलीस्ट तीन एसबीआई क्लर्क के मॉक्स दे देना चार चार दिन के गैप पे, ठीक है, जुलाई में ही, जिससे आपको आइडिया हो जाए कि होता क्या है मेंस। बाकी ये जो करंट अफेयर्स और ये तीन मॉक देने, इस पे सिर्फ आपका पच्चीस परसेंट टाइम्स लगेगा, टाइम लगेगा, ठीक है। अगर आपके पास दस घंटे हैं तो ढाई घंटे लगेंगे मेंस के लिए और साढ़े सात घंटे लगेंगे every day for prelims target. अगर किसी को पता ही नहीं है कि प्रीलिम्स टारगेट क्या है, उसके लिए बहुत मुश्किल है। तो आप पहले प्रीलिम्स टारगेट्स देखो मेरे, जो मैंने आपको बहुत डिटेल में दे रखे हैं एक एक चीज़। उसके बाद आपको थोड़ा अपने बेसिक्स पे काम करना पड़ेगा। बेसिक्स आपके थोड़े से हिले हुए हैं, तभी ये थोड़ी रेंज थोड़ी कम आ रही है। इसके अलावा कैलकुलेशन स्पीड, आधा घंटा मेंटल कैलकुलेशन को देना है, जिसमें आपको जो प्री रिक्विजिट होते हैं वो भी प्रैक्टिस करने हैं। प्री रिक्विजिट क्या होते हैं? जैसे स्क्वेयर्स हो गए, क्यूब्स हो गए, टेबल्स हो गए, परसेंटेजेस टू फ्रैक्शन हो गए। ये चार चीज़ों को मैं प्री रिक्विजिट बोलता हूँ। मतलब आपको बैंक की तैयारी में आने से पहले ही ये चीज़ें सबसे पहले करनी है, ठीक है। तो उसके बाद आप बाकी काम करोगे। तो अगर आपके पास कुछ दस घंटे हैं तो आप ढाई घंटे दो मेंस को और साढ़े सात घंटे दो प्रीलिम्स को अपने दिन। इसके बाद I hope कि ये कैटेगरी वाले लोगों को पूरा क्लियर हो गया। नहीं क्लियर हुआ कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। इसके बाद है फिफ्टी सिक्सटी मार्क्स वाली कैटेगरी, इनके लिए मैंने लिखा है रोर मचा। तो दिल्ली कैपिटल्स का जो टाइटल सॉन्ग आईपीएल में, उसमें बोलते हैं कि दिल्ली रे तू रोर मचा, मतलब you have to roar, you have to hang in there. अभी वहाँ पे लगे रहो, आपको चिंता नहीं करनी है, and don't give up, you are you are going to get your result very very soon, ठीक है। तो आपको करना क्या है, करंट अफेयर्स पाँच महीनों के, ठीक है। आपको जो later half of this category है उनके क्लियर होने का चांस है, मैं बता रहा हूँ आपको, मतलब फॉल्स होप्स नहीं दे रहा, मतलब फिफ्टी नाइन सिक्सटी वालों का किसी का हो जाएगा क्लियर, देखना। तो आपको करंट अफेयर्स करने पाँच मंथ्स के, जो पिछले पाँच मंथ है जुलाई से मार्च 2021, ठीक है। करने कैसे हैं, क्या पूरी प्लानिंग रहेगी, वो मैं नेक्स्ट वीडियो लाऊंगा कल या परसों, ठीक है। तो उसमें पूरी मैं पंद्रह बीस दिन की, पंद्रह दिन की प्लानिंग दूंगा कि SBI Clerk Mains को आप टारगेट कर रहे हैं तो आपको कैसे करना चाहिए और क्या करना चाहिए, ठीक है। तो आप सात SBI Clerk Mains मॉक्स दो, मतलब ऑल्टरनेट डे पे आप भी मेंस का मॉक दो और जो बाकी ऑल्टरनेट डे हैं उन पे प्री का मॉक दो, ठीक है। तो अगले जुलाई तक आपको ज़्यादा चिंता नहीं करनी है, आप सात की जगह पाँच भी दे सकते हैं। बाकी आप प्रीलिम्स पे ज़्यादा फोकस करें, फिफ्टी फिफ्टी परसेंट टाइम दे, फिफ्टी परसेंट मेंस और करंट अफेयर्स को, और फिफ्टी परसेंट टाइम दे आप prelims target, basic revision plus mental calculation. Basics आपके ठीक हैं तभी आप फिफ्टी प्लस ला पा रहे हो, इसलिए लेकिन उनको एक बार रिवाइज कर लो, वो हिल रहे हैं आपके धीरे धीरे, ठीक है। तो प्रीलिम्स टारगेट आपको बताए हुए हैं कि कौन से हैं, वो कर लेना, ठीक है। तो I hope कि फिफ्टी सिक्सटी मार्क्स कैटेगरी वालों को समझ आ गया है कि it's time to roar now. And अगर कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछ लो।
Sixty to seventy five marks category, border line, ठीक है। आप में से आधे लोगों का क्लियर होगा और आधों का नहीं होगा, ठीक है। तो अब ये है बॉर्डर लाइन। बॉर्डर लाइन वाले अगर अपनी सिली मिस्टेक्स को अवॉइड कर दें तो उनका सिलेक्शन गारंटेड है, ठीक है। यहाँ पे मतलब 80% लोगों का तो क्लियर हो जाएगा इसमें से, बट 20% का नहीं भी होगा, बट उसकी चिंता मत करो यार। Don't see the small small, आप छोटी चीज़ को मत देखो, बड़ी चीज़ को देखो, ठीक है। तो आपको करना क्या है पूरे छः महीने के, क्योंकि आप सभी, सभी का हो सकता है क्लियर, ठीक है। तो कम से कम छः मंथ्स का आपको ये जुलाई से लेके फरवरी तक का करंट अफेयर्स अच्छे से कर लेना है। करना कैसे है, क्यों करना है, कैसे करना है, वो मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा जब मैं पूरी मेंस की प्रेपरेशन वीडियो, प्लानिंग वीडियो लाऊंगा, ठीक है। तो आपको आठ यानी कि ऑल्टरनेट डे पे आपको एक मॉक देना है SBI Clerk Mains का। फिफ्टी परसेंट टाइम आपका प्रीलिम्स पे जाना चाहिए, prelims, basic revision, mental calculation, और बाकी जो सिक्सटी फाइव परसेंट है यानी कि साढ़े छः घंटे, अगर आपके पास दस घंटे हैं दिन में तो साढ़े छः घंटे मेंस और करंट अफेयर्स को जाएंगे और पैंतीस परसेंट टाइम जाएगा प्रीलिम्स टारगेट को। इसको सेवेंटी थर्टी भी कर सकते हैं अगर आपको लगता है कि you are very good at prelims, तो मेंस भी आपका क्लियर होने के चांस है and you belong to the later half of the category, ठीक है। तब आपको ये करना है। और frequent revision of current affairs बहुत ज़रूरी है, नहीं तो ये जो आप करोगे तो इसका कोई आपको रिटेंशन नहीं होगा, और रिटेंशन नहीं होगा तो वहाँ पे आप सामने रिकॉल नहीं कर पाओगे जब एग्ज़ाम में सवाल आएगा। तो इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप ये सब चीज़ें अच्छे से समझ लो, और कुछ नहीं समझ आता तो मेरे को कमेंट सेक्शन में बता दो। अब आती है हमारी चैंपियंस कैटेगरी। चैंपियंस कैटेगरी कौन सी है? 75 प्लस मार्क्स वाली कैटेगरी। देखो 75 प्लस जिसके भी हैं उनका पेपर देखो SBI Clerk prelims clear होना ही होना है, ठीक है। और आपको करना क्या है, देखो आपके पास मैं सच बता रहा हूँ सिर्फ एक ही ऑब्स्टेकल है, वो है SBI Clerk Mains. अगर आपने ये वाला पड़ाव पार कर लिया तो आपके हाथ में जॉब होगी, एक रिस्पेक्टेबल जॉब होगी, the largest public sector bank में होगी, ठीक है। तो आपको क्या करना है, अब आप बोलोगे कि सर मेंस की तैयारी पंद्रह दिन में कैसे करें, कुछ नहीं करना है, पूरी डिटेल वीडियो तो मैं नेक्स्ट लाऊंगा, लेकिन आपको अपना अस्सी, अस्सी या नब्बे परसेंट टाइम देना है मेंस और करंट अफेयर्स में, ठीक है। इस मेंस का भी सिर्फ मतलब है कि SBI Clerk Mains के मॉक्स देने आपने दस, ठीक है। आप दो दिन दीजिए, फिर एक दिन ब्रेक, फिर दो दिन दीजिए, फिर एक दिन ब्रेक, फिर दो दिन दीजिए, फिर एक दिन ब्रेक, ऐसे करके दस मॉक दे देना, ठीक है। और उनको प्रॉपर एनालाइज कर लेना। और छः मंथ्स की अगर आपने करंट अफेयर्स कर लिए ये सब, ठीक है, जुलाई से फरवरी, और उनको रिवाइज कर लिया दो या तीन बार। इसके अलावा आप एक ग्रेड अप की टॉर्नेडो आती है, टॉर्नेडो जो कि कंपाइल्ड मतलब ओवरव्यू कर लेना, तो आपका अच्छा सिलेक्शन के चांसेस हैं।
और डरना मत, अगर आप 75 प्लस प्री में ला रहे हैं तो आपके बहुत सारे प्री क्लियर होंगे। तो इस इस मेंस में आपको जाना है फियरलेस होके, ठीक है। You have all in it, all in you, ठीक है, you have it all in you. तो वो सब कुछ आप में है जो एक एस्पिरेंट में होने चाहिए और जो बैंक एक क्लरिकल स्टाफ में एक्सपेक्ट कर रहा है, तो वो सब कुछ आप में है। अगर आपने ये सारी चीज़ें कर ली इन 15-20 दिनों में without, without losing your enthusiasm and your consistency and your will power, ठीक है, तो डरना बिल्कुल नहीं है। बी एफर्टफुल, ऑडेशियस एंड आपका पेपर ज़रूर क्लियर होगा। You already are a champion and you will rise and shine very very soon, ठीक है। तो कुछ नहीं पता चल रहा तो कमेंट सेक्शन में पूछ लेना। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, शायद सबसे इंपॉर्टेंट स्लाइड है इस पूरी पीपीटी की। तो final message for you all, देखो बैंकिंग में तो बहुत ज़्यादा रिलेटेबल है ये। If you keep going eventually you will get to the good stuff, I promise. अगर आप लगे रहे, लगे रहे, कंसिस्टेंट एफर्ट्स देते रहे, एफर्टफुल ऑडेशियस रहे, तो आप बहुत जल्दी गुड स्टफ पे पहुंचेंगे, यानी कि एक जॉब पे पहुंचेंगे। ये मेरा वादा है आपसे और ये मेरा नाम है, ठीक है। So if you keep going eventually you will get to the good stuff, I promise to you, ठीक है। तो this is my final message for you all. So if you like the content, you can give me a like, you can comment your queries, you can share if you want, and you can subscribe if you feel like. There is no compulsion. So thank you very much and all the best. I will bring the mains preparation strategy video in a day or two. So that's it. Thank you.